देश में लोगों को मानव कल्याण के विचार को भारत में जनता तक पहुंचाने के लिए पूरे भारत में चौरासी हजार बुद्ध की मूर्तियों को वितरित करने का निर्णय गगन मलिक फाउंडेशन की ओर से लिया गया है। ऐसी जानकारी मंगलवार को आयोजित पत्रकार परिषद में गगन मलिक फाउंडेशन के नितिन गजभिये ने दी।
इस अवसर पर बात करते हुए नितिन गजभिये ने कहा कि 7 अप्रैल 2022 को दीक्षाभूमि नागपुर में धम्मदेसना कार्यक्रम में गगन मलिक उपस्थित रहेंगे। उन्होंने मुख्य रूप से धारावाहिक में रामकृष्ण की भूमिका निभाई है, इसलिए उन्हें प्रसिद्धि और सम्मान मिला है। उन्होंने बुद्ध फिल्म में तथागत की मुख्य भूमिका निभाई। यह फिल्म भारत को छोड़कर अन्य बौद्ध बहुल देशों में एक बड़ी हिट थी। गगन मलिक ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई पुरस्कार जीते। बुद्ध चित्र ने बुद्ध को समझने योग्य बना दिया। बुद्ध के धम्म के बारे में अधिक जानने के लिए उन्होंने पहले ही श्रमण जीवन का अनुभव किया था और उन्हें बुद्ध धम्म में दीक्षित किया गया था। मानव कल्याण के इस विचार को भारत में जनता तक पहुंचाने के लिए पूरे भारत में चौरासी हजार बुद्ध की मूर्तियों को वितरित करने का निर्णय लिया गया। गगन मलिक ने मुख्य रूप से बौद्ध आबादी वाले देश में बाबा साहेब आम्बेडकर की प्रतिमाएं लगाने का फैसला किया है।
हमने, हम कुछ लोग जो साथी गगन मलिक जी को काफ़ी दिनों से ऑब्जर्व कर रहे थे, वो तो पहले अभिनेता थे और बाद में श्रमण बने और उन्होंने भारत में भगवान बुद्ध की मूर्तियाँ बांटने का जो संकल्प किया वो हमें अच्छा लगा। हम उनसे संपर्क में आए, उनको देखा, जांचा, परखा और उसके बाद में हमें ऐसा लगा कि इनका डिटर्मिनेशन बहुत स्ट्रांग है। भारत में बुद्ध धम्म का प्रचार और प्रसार करने के लिए जो चाहिए वो जज्बा गगन मलिक जी के पास में है। ये जानते हुए और ये बातों को समझते हुए नितिन गजभिये जी और मैं और कुछ अन्य साथी जो है वो गगन मलिक जी से जुड़ गए हैं। हमने गगन मलिक फाउंडेशन की निर्मित की है और उसके माध्यम से पूरे भारत में चौरासी हज़ार बुद्ध मूर्तियों का हम वाटप करने वाले हैं। आ, ये सारी बुद्ध मूर्तियाँ अनेक बौद्ध राष्ट्रों से आने वाली है, जिसमें कोरिया है, आ, अलग कंबोडिया है, वियतनाम है, थाईलैंड है, म्यांमार है, श्रीलंका है। इन सारे देशों से आई हुई मूर्तियाँ जो दान करते हैं वहाँ के लोग, ये सामान्य जन जन समुदाय को जो भारत में विविध प्रांतों में रहते हैं उन सबको देने का कार्यक्रम चालू किया है। उसके साथ ही बहुत बड़ा महत्वपूर्ण आने वाले चौदह अप्रैल को जो हम सब लोग जो बाबा साहब को मानते हैं, जो विश्व रत्न है और जो आधुनिक बोधिसत्व है, उनकी खुद के ब्रांच के पुतले तकरीबन बारह फीट के बौद्ध राष्ट्रों के जो महत्वपूर्ण केंद्र है, जो शिक्षा के केंद्र है तथा बड़ी-बड़ी मोनेस्ट्री है, उसमें स्थापित करने का संकल्प गगन मलिक जी का है। तो हम गगन मलिक फाउंडेशन के तरफ से गगन मलिक जी का इस सात अप्रैल को दीक्षा भूमि में स्वागत करेंगे तथा हमारे साथ में ही आ, उस दिन के उपलक्ष्य में बहुत सारे जो भिक्षु है, जो गणमान्य भिक्षु है, वो हमें धम्मदेशना भी देंगे। साथियों, आप सबसे विनती है कि आप इस कार्यक्रम में जरूर आइए। धन्यवाद। जय भीम।
उन्होंने आगे बताया कि वे 6 अप्रैल को ड्रैगन पैलेस मंदिर और 7 अप्रैल को दीक्षाभूमि में nagpur जाएंगे। रोशन बोकड़े के साथ दिशा हटवार।